गुड इवनिंग बच्चों, ऑनलाइन टीचिंग प्रोग्राम में आपका स्वागत है। जैसा कि मैं आपका mathematics teacher, today we will start a new chapter polynomial lecture one. Okay, जिन बच्चों को प्रॉब्लम हो रहा है उनको लाइव क्लास अटेंड करने में या ऐप्स के बारे में, तो उनको मैं आज क्लियर कर दूंगा कि कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और बहुत लोगों ने जैसे आज बताया चैट का प्रॉब्लम हो रहा था, उनका भी दूर कर दिया मैंने। वो व्हाट्सएप ग्रुप पे देख लें कैसे करना है, फिर से मैं बता दूंगा एक बार। और आप लोग अच्छे से अब ऐप पे क्लियर करके पढ़ना है सबको। ओके, तो बच्चों पहले सीखते हैं कैसे करेंगे। Very good Dutt Singh, good evening. Sahil Yadav, Akshay Singh और all of guys, very good. तो कैसे करना है और कैसे पढ़ना है पॉलिनोमियल को अच्छे ढंग से सीखना है, क्योंकि हम लोग अब न्यू चैप्टर पॉलिनोमियल पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले जो हम लोगों का न्यू ऐप है अब वो L1coaching के नाम से है। ठीक है, तो L1coaching में जो जो जैसे ऐप के बारे में आपको दिक्कत हो रहा है तो ऐप को कैसे डाउनलोड करना है या ऐप के बारे में कैसे जानना है तो उसको अच्छे से सीख लो ताकि तुम लोगों को कोई प्रॉब्लम्स ना हो। ठीक है, तो आप लोगों को L1coaching launch your red colour का आ रहा होगा जब आप सब लोग डाउनलोड ऑफ कोर्स कर लिए होंगे, तो उस पर सबसे पहले लाइव लाइव आ रहा है, लाइव क्लास के बारे में आ रहा है। जिनका नहीं आ रहा है तो उन वो नीचे में ध्यान देंगे तो अकाउंट और आपको शॉप और ये होम करके तीन आ रहा है, तो उस पर आप क्लिक करेंगे शॉप पे, तो उस पर आपको सारे रिकॉर्डेड क्लासेस या जो आपके पीछे के क्लासेस हैं या डीपीपीज हैं उसी पे हैं ऐप के बारे में। ठीक है, और कोई प्रॉब्लम है तो आप व्हाट्सएप ग्रुप पे हमको भेजें, सारे डाउट हम क्लियर कर देंगे कि कैसे करना है। ओके, क्लियर, वेरी गुड, अच्छा है दक्ष। तो अब क्या करना है कि क्वेश्चंस आपको कैसे भेजने हैं जो हम लाइव क्लास ले रहे हैं या कोई चीज़ नहीं कर रहे हैं, तो आप वहाँ पे लाइव क्लास के नीचे एक लाइव चैट आ रहा है उसको आप क्लिक करेंगे तो रेड जलेगा, और रेड करने के बाद आप वहाँ पे गूगल साइन अप करना है और उसके बाद नीचे एडवांस पे क्लिक करना है और उसके बाद अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद वो अपने आप आपका लाइव चैट शुरू हो जाएगा। वेरी गुड साहिल, श्रेया ना, आ, सभी लोगों का अब हो रहा है धीरे धीरे, वेरी गुड। ठीक है, तो अब कैसे करना है बच्चों, सबसे पहले ठीक है, इसके बाद आपको उस पर डीपीपी जो नंबर सिस्टम ख़त्म हो गए हैं उसमें डीपीपी, थ्योरी सारे चीज़ें आपको दिखेंगी और उसको फिर सॉल्व करना है। जो नहीं समझ में आएगा उसको डाउट व्हाट्सएप ग्रुप पे भेजना है, मैं सॉल्यूशन करके भेजूंगा। ठीक है, क्लियर। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं, polynomials.
तो polynomials होता क्या है, पहले इसकी मीनिंग क्या होती है इसको सीख लेते हैं, ठीक है, कि इसको हम लोग कैसे करेंगे और कैसे सोचेंगे। तो पहले ये polynomials की मीनिंग समझ लें। दो ग्रीक वर्ड से बना है, एक पॉली और एक बना है नोमियल वर्ड से, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे पॉली मीन्स होता है मेनी, ठीक है, और मेनी मीन्स क्या होता है, बहुत, ठीक है। और इसके बाद नोमियल मीन्स होते हैं टर्म्स। क्या होते हैं, टर्म्स। तो इसके मतलब हिंदी में होते हैं पद, यानी इसको कहते हैं हम लोग बहुपद। क्या कहते हैं, बहुपद हिंदी में। तो खैर हमको हिंदी में नहीं समझना है, हमको इंग्लिश में समझना है। तो क्या होता है, यानी मेनी टर्म्स, यानी सिंपल वर्ड में कहें many terms is called called polynomials. Okay, ऐसे समझना है, many terms is called polynomials. यहां से इसकी शुरुआत हुई थी टर्म्स से। लेकिन आपको क्या करना है, जब आप क्लासिफिकेशन ऑफ polynomials पढ़ेंगे तो on the basis of there are three types, on the basis of terms, on the basis of degrees, on the basis of variables, यानी वेरिएट। देयर आर थ्री टाइप्स, समझ रहे? यानी क्लासिफिकेशन के आधार पे फिर हम लोग समझेंगे। तो टर्म्स के आधार पे, जैसे आप, अ, प्रीवियस क्लास हो, क्लास 8 से सीखते आ रहे हैं कि टर्म्स के बेस पे polynomials के 4 ओनली टाइप होते हैं, ऐसे इनफाइनाइट टाइप्स होते हैं। तो मेनली टर्म्स में आप कहते हैं term 1 is monomials, term 2 is binomials, term 3 is trinomials and term 4 is biquadronomials. Okay बाद उसके बाद एनथ पॉलिनोमियल। लेकिन हम लोग धीरे धीरे सीखेंगे इसको आगे के लेक्चरों में। ओके, तो सबसे पहले हम लोगों ने ये टर्म को जाना, इसको सीखा। इसके बाद बच्चों हम लोगों को सीखना है फादर ऑफ polynomials या फाउंडर ऑफ polynomials कह सकते हो कि किसने सबसे पहले polynomials को दिया था, कौन ऐसे मैथमेटिशियन थे जिन्होंने पॉलिनोमियल को फाउंड किया था सबसे पहले इन mathematics. ओके, तो कैसे समझेंगे, तो नोट कर लेना है बच्चों इसको, very very important. The founder of polynomials is the Greek mathematicians Diophantus. Diophantus जो थे सबसे पहले वो ये क्या polynomials के फाउंडर थे। उन्होंने टर्म्स को बताए थे, फिर उसके बाद डिग्रीज को, कॉफिशिएंट को ऐसे बताए थे, ठीक है। इसके बाद He is the recorded as the father of algebra. इनको फादर ऑफ algebra भी, क्योंकि ये जितने भी चैप्टर हैं लीनियर, पॉलिनोमियल, ये तो ये सब आगे चल के हम algebra में पढ़ेंगे, आगे एक बुक बन जाएगी algebra, ठीक है। जैसे हम लोग पढ़ते हैं बहुत सारे चैप्टर्स, ठीक है, तो ये सब एल्जेब्रिक में फॉर्मेशन में आ जाएंगे आगे, जैसे लीनियर इक्वेशन हैं, polynomials हैं, ठीक है, ये सब चैप्टर एक ही में आएंगे जो algebra है, तो इनको as a known as father of algebra भी बोला जाता है। ओके, ठीक है, ओके, नो साई, नो दच एडवांस पे क्लिक करने के बाद अलाउ करना है, अलाउ करने के बाद आपका तो हो रहा है, सो क्लियर्ड हो गया। ओके, चलिए अब आगे सीखते हैं। हम लोगों ने सीखा कि who was the founder of polynomial, किसने पॉलिनोमियल को सबसे फर्स्ट टाइम दिया था। इसके बाद इन्होंने एक अपने पजल्स बनाए थे डाइफांटास ने अपने एज पे, क्योंकि इन्होंने 84 इयर्स तक जो है अर्थ पे बिताया था, तो वो अपने सारे लाइफ को चाइल्डहुड से लेके मैरिज लाइफ से लेके एंड ऑफ लाइफ तक का उन्होंने पूरा एक पजल बनाया था जो 84 इयर्स ये इन्होंने गुजारा था। तो आ, ये जो पजल था उन्होंने ये लीनियर बेस्ड पे बनाया था और उसी को उन्होंने प्रूव किया था कि मैं 84 इयर्स के एज तक ही जीवित था और इसी पे उन्होंने किया था ही वर्क, ठीक है। तो डाइफांटास के बाद अब हम लोग सीखेंगे रियल polynomials के बारे में, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो क्लास नाइन्थ में पढ़ना है वो एक्चुअल रियल पॉलिनोमियल ये है। फिर मैं धीरे धीरे आपको लॉजिक और ट्रिक्स बताऊंगा कि कैसे हम लोगों को सिस्टमैटिक ढंग से पॉलिनोमियल को पढ़ना है ताकि पॉलिनोमियल को अच्छे ढंग से हम लोग सीख सकें, ठीक है। क्योंकि अभी हम लोगों ने जान लिया कि पॉलिनोमियल दो ग्रीक वर्ड्स पॉली और नोमियल से बने हैं। उसके बाद किस प्रकार से क्लासिफिकेशन होता है polynomials का, और उसके बाद हम लोगों ने फाउंडर को जाना। ओके, तो अब बच्चों हम लोग रियल पॉलिनोमियल पढ़ने जा रहे हैं। क्या पढ़ने जा रहे हैं? रियल पॉलिनोमियल, जिसमें हम लोगों को बहुत सारे ऐसे चीज़ों को समझना है ताकि प्रॉब्लम्स ना हो कि कैसे हम लोग सीखें। तो क्या होता है, सबसे पहले any expressions having the non negative integrals power for the variables in known as a polynomials. तो इसमें बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जो आप नहीं समझेंगे, यानी बेसिक टर्म्स नहीं समझेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल What is a degree and powers, what is a variables, ठीक है, और तब जाके polynomials का आप डिफिनेशन समझ पाएंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, रियल पॉलिनोमियल। यही एक्चुअल पढ़ना है आगे, और इसी पे बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, टफेस्ट क्वेश्चन या ओलंपियाड क्वेश्चन, ठीक है। तो क्या होता है कि किसी भी एक्सप्रेशंस में अब जानना पड़ेगा इसके लिए what is the algebraic expression, छोटे छोटे बेसिक टर्म्स और छोटे छोटे इंट्रोडक्शन नहीं समझेंगे तो फिर पॉलिनोमियल धीरे धीरे टफ होते जाएगा। मैं जैसे बोलता हूँ, मैं कैसे जीरो लेवल से स्टार्ट करना है, एकदम जीरो लेवल से। तो क्या है वेरिएबल्स, क्या है पावर्स, क्या है डिग्री, क्या है कॉफिशिएंट, एक छोटे छोटे टर्म्स का डिफिनेशन हम सिखाएंगे, तब आप लोगों को और अच्छे से समझ में आएगा। तो क्या है, अब आने वाले हैं एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस। जैसे हम लोग अपने एक्सप्रेशन को कैसे डिनोट करते हैं या कैसे एक्सप्रेस करते हैं, तो उसी तरह एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होते हैं। तो जैसे उसमें कुछ होते हैं प्लस, माइनस, ठीक है, मल्टीप्लाई एंड क्या डिवाइड। तो यानी जो उसके एक्सप्रेशन है कि हमको कुछ साइन का यूज करना है, प्लस माइनस ना, divide and multiply. This expression is called algebraic expressions. तो ये एक्सप्रेशंस हैं एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन। इसके ये क्या है, ये सिंबॉलिक फॉर्म है in a mathematics version, but English version this name is algebraic expression. आपसे कोई पूछेगा what is the algebraic expression, तो plus minus multiply and divide. Another name is addition, sum, ठीक है, subtraction, multiplication and division. It is called algebraic expression. Okay, clear होना चाहिए। तो ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस इसी के जैसे कोई भी पावर्स होंगे या वेरिएबल्स होंगे, तो मेनली थ्री वेरिएबल्स होते हैं इन अ mathematics वर्जन में, जो ऐसे तो हम लोग कह सकते हैं कि टोटल इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकल ए से जेड तक जितने भी होते हैं उसमें mainly there are three types of variables, algebraic variables, x, y and z. There are three mainly variables, x, y and क्या z, ठीक है, इसी को मेनली वेरिएबल्स बोला गया है। तो किसी भी वेरिएबल्स के पावर देखोगे यहाँ पे कुछ नहीं है, जैसे x, y, z है तो इसके पावर में जो होता है कुछ नहीं होता है, तो हमेशा वन रहता है। या कोई वेरिएबल नहीं भी है तो वहाँ वेरिएबल जीरो के रूप में हम लोग कर सकते हैं, जिसको कांस्टेंट कांस्टेंट कह सकते हैं। जैसे मान लो कि वन है तो वन को हम लोग लिख सकते हैं एक्स के पावर जीरो, या y के पावर जीरो या z के पावर जीरो, समझ में आ रहा है? किसी के भी पावर जीरो होता है वो वन होता है। तो कंफ्यूजन कहाँ होता है बच्चों? जहाँ पे ये वेरिएबल नहीं दिखता है। तो सबसे पहले वेरिएबल भी है, अब यहीं पे मैथ्स नहीं समझ में आता है क्योंकि वो दिखाई नहीं देता है, तब पर भी होता है। तो एकदम कंफ्यूजन को दूर क्रिएटेड कर लेना है, एकदम अच्छे से समझ में आ रहा है, ठीक है। श्रीराम सर, सर आप एनसीईआरटी बुक से आ, में, आ, क्या अगेन एनसीईआरटी बुक से टोटल क्वेश्चन होगा। हाँ, सारे एनसीईआरटी से जीरो लेवल से स्टार्ट होगा एनसीईआरटी से, इसके बाद ऑल बुक्स का हम प्रैक्टिस कराएंगे, ठीक है। जैसे जस्ट लाइक NCERT, R S Agarwal, R D Sharma, NCERT exemplar, सारे कोर्स का जितने भी होंगे हम अच्छे से आपको कवर कराएंगे। सो डोंट वरी, अभी आपको जो पढ़ा रहे हैं उस पर फोकस करना है, ठीक है। उसके क्वेश्चन आपको मैं बार बार बता रहा हूँ कि लाइव ऑनलाइन क्लास में केवल जो सर बताते हैं, जो डाउट होते हैं उन्हीं के क्वेश्चन पूछना है, बाकी आप जितने भी बाहर के प्रॉब्लम है वो व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर करना है, ओके। यही है लाइव ऑनलाइन क्लास में अनदर क्वेश्चन के लिए सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप ग्रुप का यूज़ करना है। यहाँ पे जो हम पढ़ा रहे हैं बस उसी के डाउट को पूछना है। क्लियर? ओके, रिप्लाई में से यस या नो? ओके, क्लियर श्रेया। चलिए, तो अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? रियल पॉलिनोमियल का डिफिनीशन कैसे हम लोग समझें कि कैसे पॉलिनोमियल को आइडेंटिफाई किया जाए और कैसे सीखा जाए। तो क्यों क्यों ये होता है, जैसे कितने लोग तुरंत पॉलिनोमियल को स्टार्ट करते हैं और उसके बाद तुरंत मोनोमियल बाइनोमियल ऐसे स्टार्ट कर देते हैं, रॉन्ग मेथड। स्टार्ट कैसे करना है? एकदम बेसिक रियल नंबर, जैसे आप कह सकते हैं कि रियल पॉलिनोमियल से, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ऐसे समझेंगे टफेस्ट पॉइंट पे, फिर धीरे धीरे हम लोग आएंगे उस पे कि कैसे करना है, ठीक है। तो यानी पावर को अगर कोई भी वेरिएबल, अगर हम पॉलिनोमियल में वेरिएबल को नहीं सीखे, क्योंकि every polynomial depend on variable, no variable no polynomial. और जो वेरिएबल होता है वो कहीं कहीं भी जैसे कहते हैं तब वन क्या पॉलिनोमियल नहीं है, ऑफ कोर्स कांस्टेंट पॉलिनोमियल बताएंगे कैसे कैसे पढ़ना है, क्योंकि वहां भी वेरिएबल है बट एक्स के पावर जीरो के रूप में, ठीक है। तो इसीलिए इसके पावर को बोल रहा है कि पावर को चेक करना बहुत जरूरी है। क्या? नॉन निगेटिव पावर, मतलब निगेटिव नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसके आइडेंटिफिकेशन में बताएंगे तो आप अच्छे से समझना है। तो क्या होता है general form of a polynomials, अभी डिफिनीशन हम लोग सीखे पॉलिनोमियल्स का।
कि कोई भी एनी एक्सप्रेशंस, जो भी एक्सप्रेशन हम देंगे having a non negative integral power for the variable is the known of a polynomial. यानी वेरिएबल के पावर को चेक करना है कि निगेटिव पावर ना हो। सपोज दैट फॉर अभी मैंने बताया कि थ्री आपके पास वेरिएबल है मेनली इंग्लिश अल्फ़ाबेट के एक्स वाई जेड। अगर हम ये कह दिए कि एक्स के पावर माइनस वन, तो इसको बोलेंगे नॉट पॉलिनोमियल। क्या बोलेंगे? नॉट पॉलिनोमियल। तो डिफिनेशन क्लियर होना चाहिए कि हम कैसे लिखें या कैसे खेलें, ठीक है सर। हाँ, वेरिएबल कोई भी अल्फ़ाबेट ले सकते हैं, नहीं केवल मेनली एक्स वाई जेड दच ना, केवल ओनली वन फिक्स कर दिया गया है। इन अ mathematics एक्स वाई जेड ही मेनली थ्री वेरिएबल्स होते हैं, बाकी सब वो रियल नंबर, कांस्टेंट टर्म या हम लोग कांस्टेंट ए बी सी डी से लेकर जितने भी होंगे उसको कांस्टेंट। धीरे धीरे मैं बताऊंगा टर्म वाइज, ओके। अब कैसे समझेंगे, यहाँ पे इन इंग्लिश फॉर्मेशन हो गया। अब हम लोग सीखेंगे mathematics वर्जन। आपको मैथ्स किस तरह से पढ़ना चाहिए जब आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो, टू वर्जन में। एक आप प्योरली इंग्लिश वर्जन सीखिए और उसको कन्वर्ट करिए कि अब मैथ्स में कैसे उसको कन्वर्ट करें। अब पॉलिनोमियल को हम लोग मैथ्स में कन्वर्ट करने जा रहे हैं, क्या? तो पॉलिनोमियल हैज डिनोटेड बाय, या पॉलिनोमियल को हम लोग कैसे डिनोटेड करते हैं, नाम क्या है? तो P for polynomial, P for polynomial, और यहाँ पे जिस वेरिएबल का चलता रहेगा x, तो x वेरिएबल देंगे, या P, P for polynomial, y है तो y वेरिएबल, सारे टर्म y के होते जाएंगे। और फिर या z देंगे तो z के टर्म में चले जाएंगे। तो इसी को हम लोग इंग्लिश वर्जन में जीरोज या रूट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जीरोज या रूट्स। तो पहले हम लोग पॉलिनोमियल को समझ लें कि पॉलिनोमियल को हम लोग मेनली कैसे डिनोट करेंगे। तो पॉलिनोमियल को हम लोग P X, P Y, P Z, F X, F Y, F Z, ठीक है, ये मेनली नाम है। देयर आर सिक्स से हम लोग डिनोट कर सकते हैं पॉलिनोमियल को, लेकिन उसके वेरिएबल उसी के टर्म में होने चाहिए, लिखने चाहिए कि कैसे करेंगे, ठीक है। तो क्लियर, रिप्लाई मी से यस या नो, इतने तक क्लियर हुआ पॉलिनोमियल को इंग्लिश वर्जन में कैसे लिखना है। और पॉलिनोमियल या definition any expression having non negative power, ऐसे होना चाहिए। फिर उसको mathematics वर्जन में कैसे लिखना है, इसको हम लोग खेल सीखेंगे। क्लियर, वेरी गुड, ओके। तो अब हम लोग कैसे करेंगे, ध्यान देना है बच्चों कि इसके यहाँ पे डरते हैं बच्चों इन mathematics वर्जन लिखते वक्त। जैसे ये एन एक्सप्रेशन।
An expression of the form of px a zero, यहाँ से ये डरना नहीं है, अभी खिलाएंगे आप लोगों को कैसे खेलना है, ठीक है। ए जीरो पावर में x zero, a one x one, a two x two, a n x one. अब where a n not equal to zero, ऐसा क्यों अभी बता रहा हूं, ठीक है। Is called a polynomial in x of a degree n. और अब यहाँ पे तीन लाइन है, a zero, a one, a two, a n are called real numbers and power x is non negative integer. और फिर फर्स्ट में a zero, a one, a one are rational number भी कह सकते हैं, क्योंकि रियल नंबर में ऐसे रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर आते हैं। और फिर n is a non negative integer, कोई भी n जो होगा नॉन निगेटिव, निगेटिव बिल्कुल नहीं होना चाहिए पॉलिनोमियल में। और फिर इसके बाद a polynomial is a rational integer expression, जो भी पॉलिनोमियल होता है उसका जो होता है एक्सप्रेशन रेशनल इंटीजर एक्सप्रेशन होते हैं, जो वेरिएबल होते हैं वो क्या होते हैं, रेशनल इंटीजर एक्सप्रेशन होते हैं। इसमें ध्यान देना है। जैसे अगर हम कह दिए कि यहाँ पे रूट एक्स ऐसे है तो it is a not polynomial, ये नॉट पॉलिनोमियल होगा। समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि ये पावर जो है x के पावर वन बाई टू हो जाएगा, x के पावर क्या हो जाएगा वन बाई टू। तो पहले क्लियर होना चाहिए, पावर जो भी होगा वो जीरो, जीरो के बाद क्या आता है वन, वन, टू, थ्री, ऐसे पावर में कभी भी थ्री बाई टू या वन बाई टू या फाइव बाई टू नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो वो नॉट पॉलिनोमियल कहलाएगा। क्या कहलाएगा? Not polynomial. Okay, M F से डिनोट नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। स्टाइल किसी भी एक्सप्रेशन से हम लोग पॉलिनोमियल को डिनोट कर सकते हैं, लेकिन जब हम एफ लिखे हैं तो सारे टर्म एफ से ही होने चाहिए। फॉर प्रैक्टिस करते हैं अभी, कैसे ये समझें, इसके आगे प्रैक्टिस करते हैं। जैसे कोई भी पॉलिनोमियल को हम लोग कैसे डिनोट कर रहे हैं पहले चेक करेंगे बच्चों, अच्छे से समझना है पॉलिनोमियल को लिखते वक्त। एवरी पॉलिनोमियल नोट कर लें, every polynomial denoted by px, fx, जी एक्स, कहने का टर्म क्या है मेनली ये, ठीक है। अब क्लियर होना चाहिए, F x G x P x. तो यहाँ एक्स वेरिएबल है तो एक्स से ही स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कैसे mathematics वर्जन में in a standard form, standard form क्या कहता है, जैसे हमने कहा ए जीरो से स्टार्ट किया तो यहाँ क्या करेंगे एक्स जीरो, फिर यहाँ ए वन एक्स वन, बीच में कोई एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होना चाहिए। What is a algebraic expression बताया मैंने, addition, subtraction, multiplication and division. तो ये क्या है एडिशन। तो जैसे ही जीरो से स्टार्ट किए, जीरो से ए वन एक्स वन, फिर ए टू एक्स टू, और फिर ऐसे डैश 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 क्या ए एन एक्स एन। अब क्या यहाँ पे बोल रहा था कि जैसे कोई भी वैल्यू ए वन का स्टैंडर्ड फॉर्म में जीरो से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ वैल्यू क्या होता है, अब x के पावर जीरो क्या होता है वन, तो यहाँ पे डायरेक्टली x जीरो ना लिख के आपका क्या लिखा रहेगा ए वन ए जीरो केवल, फिर क्या A one X one A two X two A three X three, ठीक है, इस तरह से dash dash last A N X N. बीच में कौन सा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन लगा हुआ है, ए का लगा हुआ है, यानी प्लस प्लस का लगा हुआ है। तो अब इसका केवल सीधा ही बच्चे करते हैं, रॉन्ग मेथड। इसको हम दोनों तरीके से अब खेलेंगे, खिलवाड़ सीखेंगे कैसे करते हैं। ओके, क्लियर है इतना, वेरी गुड। हाँ बिल्कुल साउंड क्लियर है। Okay, reply me all of guys. Shreya clear, sound is clear? Okay, reply me say yes या नो। क्लियर अब? ओके क्लियर, ओके। तो देखना है अब कैसे करना है, इसको अच्छे से समझना है। जैसे मैं क्या कर रहा था, x के टर्म में है तो यहाँ x का ही टोटल वेरिएबल होना चाहिए। टोटल वेरिएबल किसका होना चाहिए, x का। X x x x x x। अगर हम यहाँ पे y वेरिएबल करें, जैसे पॉलिनोमियल को p y करें तो सारे वैल्यू y के टर्म में होंगे, a zero y zero, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, a one वाई वन, ठीक है, a two y two, A N Y N, ये होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ऐसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने का तरीका होता है, इस तरह से हम लोग ध्यान देंगे। तो यहाँ जो भी वैल्यू पुट करेंगे ये X Y Z are called, क्या कहेंगे हम लोग, इसी को हम लोग जीरोज कहते हैं इन इंग्लिश फॉर्म में। क्या कहते हैं, जीरोज, या अनदर नेम रूट्स कहते हैं। क्या कहते हैं, रूट्स, ठीक है। ये सीधा तरीके से पढ़ रहे हैं, जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं तो भी, और ऐसे कर रहे हैं तो भी, तो यानी this is called also name as, क्या कहते हैं हम लोग, वेरिएबल्स। क्या कहते हैं, वेरिएबल्स, ठीक है। और जो ये zero, A one, A two, A three हैं, A zero, A one, A two, A three हैं, इन सबको हम लोग कॉफिशिएंट्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कॉफिशिएंट। ईच पार्ट, जैसे एक्स वन का coefficient A one, X two का कॉफिशिएंट्स ए टू, एक्स थ्री का कॉफिशिएंट्स ए थ्री, ये सब आपको सिखाएंगे नॉर्मल टर्म में कि कैसे हम लोग करते हैं। ओके, क्लियर, अच्छे से करना है। Shreya Mishra clear sound, reply me से यस या नो। अब हम लोग इसको सीधा पढ़ लिए, अब बच्चों इसको खेल के उल्टा भी पढ़ लेते हैं। कैसे खिलवाड़ सीखते हैं, क्योंकि ऐड में कभी भी फर्क नहीं पड़ता है। जैसे वन प्लस टू क्या होता है, थ्री, और टू प्लस वन भी क्या होता है, थ्री। तो जब भी कोई एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बीच में प्लस हो तो दोनों तरीके से पढ़ना चाहिए, ताकि आपको तुरंत दिमाग में आए कि ये सही है। इस ढंग से आप गड़बड़ नहीं। कहीं किताब में ए जीरो एक्स जीरो से स्टार्ट करता है और कहीं ए एन एक्स एन से, तो बच्चों घबरा जाते हैं कैसे करना है, खेलना है ना, डरना बिल्कुल नहीं है। सिस्टमेटिक ढंग से कि पॉलिनोमियल को हम पढ़े कैसे, ताकि फिर कहीं के भी क्वेश्चंस हों उसको लगने चाहिए। ओके, क्लियर। तो अब देखिए कैसे करना है। Very good, reply me all of a student, sound is clear. Okay, अब कैसे करना है, जैसे दक्ष ने कहा था स्पेशल फॉर यू कि सर हम लोग एम एफ से नहीं डिनोट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, डरना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कैसे करेंगे हम लोग, जैसे एम एफ है तो अब यहाँ क्या हो गया, इसी को हम लोग जीरोज बोलेंगे या रूट्स बोलेंगे। तो ऑल आर डिनोटेड हम लोग कैसे करेंगे, एफ से ही करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अब लास्ट से शुरू करते हैं, जैसे हमने शुरू से किया, तो जैसे शुरू से A zero F one, A one F one, इस तरह से ये जीरो के रूप में।
A two F two, यानी सारे फॉर्मेशन एफ में ही रहेंगे, ठीक है। एकदम ऐसे करना है, यानी ये जो एफ है हर जगह एफ ही होना चाहिए, खेलना है, डरना बिल्कुल नहीं है। ओके, तो अब जैसे हम क्यों पी एक्स से ही करते हैं, क्योंकि सारे बुक में हम लोग को पी एक्स से ही करेंगे, आगे आगे जो ही करेंगे थोड़ा टफेस्ट पॉइंट पे तो बताएंगे कैसे करना है। क्लियर? रिप्लाई मी दक्ष, श्रेया मिश्रा, साहिल, ठीक है, क्लियर है? रिप्लाई मी यस या नो, ठीक है, fast reply me fast. Okay, clear, sound is clear, video is clear, okay, अच्छा है, वेरी गुड। तो कैसे करेंगे देखो, जैसे हम कहें पॉलिनोमियल को हम लोग एफ एक्स से भी कर सकते हैं, तो एफ एक्स से कैसे करेंगे देखो, जैसे फॉर एग्जांपल अब लास्ट से जैसे हम लोग चलेंगे उल्टा का क्या नाम है, उल्टा का उल्टा, ठीक है, इस तरह से चलेंगे, कैसे करेंगे, वेरी गुड, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखो, ए एन एक्स एन, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब क्या हो रहा है, जैसे जीरो से हम लोग बढ़ रहे थे, वन फिर टू फिर थ्री, कितना प्लस हो रहा है, प्लस वन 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 हो रहा है, ठीक है। जैसे ऐसे कर रहे थे, A zero X zero, A one X one, A two X two, A three X three. Practice कर लें, इसी पे एकदम हार्ड हार्ड क्वेश्चन होगा एन टी एस ई का। फिर ए एन एक्स एन, अब हम लोग पीछे जा रहे हैं, अब उल्टा कर रहे हैं, एन एक्स एन, तो क्या यहाँ पे जैसे प्लस वन करते जा रहे हैं, वहाँ पे क्या करेंगे, माइनस करते जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे कोई कहेगा वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वन ऐड हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ से फोर थ्री टू वन, तो यहाँ वन ऐड नहीं हो रहा है ना, क्या हो रहा है, माइनस वन हो रहा है, माइनस वन हो रहा है, निगेटिव पार्ट में चल रहा है। तो मैथ्स को जब तक आप दोनों तरीके से नहीं पढ़ेंगे तो फिर आपको हमेशा डिस्टर्ब होगा और आप हमेशा डाउट एंड problems क्रिएट करेगा। तो मैथ्स में एकदम खेलिए, दोनों पढ़िए, उल्टा का पुल्टा और सीधा स्ट्रेट। तो जैसे अब हम लोग क्या करने जा रहे हैं, पीछे से पढ़ने जा रहे हैं, तो ए एन एक्स एन, क्योंकि दोनों तरफ से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो अभी क्लियर कर लेना है। तो ए एन एक्स एन हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, जैसे ए एन माइनस वन, तो यहाँ पे एक्स एन माइनस वन, ठीक है। फिर ऐसे कर सकते हैं। फिर अगर नेक्स्ट करना होगा तो एन माइनस टू x n minus two, फिर इसी तरह लास्ट जाते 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 क्या होगा, ए वन एक्स वन और फिर ए जीरो एक्स जीरो। तो मैथ्स में कभी भी एक्स जीरो नहीं लिखा जाता है, क्योंकि एक्स के पावर जीरो क्या होता है बच्चों, तो क्या होता है, वन होता है। इसीलिए यहाँ पे केवल आप बुक में देखोगे तो ए ज़ीरो ही लिखा रहेगा, ठीक है, क्योंकि a zero into one a zero ही है, सिम्बॉलिक फॉर्म है। तो आपने प्रैक्टिस कर लिया कि कैसे हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में पॉलिनोमियल को लिखते हैं। तो it is called in a mathematics version, इसको हम लोग mathematics वर्जन। तो आप लोगों को मन में आएगा कि ये तो हम लोगों को पढ़ाएगी नहीं है, स्कूलिंग में भी नहीं कराया गया था, इसका मतलब क्या है या हम लोगों को क्या इससे लाभ हो रहा है, ठीक है। मैथ्स में सारे मन में जितने भी सवाल आते हैं, हाउ, वाई, कैसे, क्यों, क्यों हम लोग जानना चाहते हैं इसका क्या, तो अभी जवाब मिलेगा, ठीक है, इसका कि क्यों ये पढ़ रहे थे, क्योंकि ये this is your real polynomial. पहले इसी को सीखना है, तभी आपके क्वेश्चन जितने भी एनटीएससी या ओलंपियाड या कहीं भी क्वेश्चन आएंगे तो आप कर पाएंगे ना, ऐसे सीखना है। तब बेसिक टर्म से जीरो पॉलिनोमियल से स्टार्ट करेंगे। क्यों यही स्टार्ट किए, इसीलिए अच्छे से सीखना है, ठीक है बच्चों। तो चलो देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन के लिए, समझा ना, इसीलिए ऐसा सीखा जाता है, क्योंकि जब क्वेश्चन ही नहीं समझ पाएंगे तो फिर हम लोग कैसे कर पाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन बहुत सारे रहेंगे और ये क्वेश्चन क्या कराएगा, आपको डराएगा, लेकिन आपको डरना नहीं है। क्या ये क्वेश्चन केवल उल्लू बनाया, बड़ा मजा आया, ठीक है, यही डरा रहा है, केवल क्या कर, किया है आपको उल्लू बनाया है, लेकिन डरना नहीं है। जैसे आपने कहावत सुना है ना कि चिड़िया आएगी दाना डालेगी लेकिन बाबू फंसना मत, तो नहीं फंसना, इजी से सीखना है, ट्रिक्स से कैसे करेंगे। ओके, तो चलो जल्दी से करते हैं इसको। क्या है वैल्यू, जैसे मैंने आप लोगों को भेजा था पहला लेक्चर, इसी इस ऐसे ही क्वेश्चन से डिस्टर्ब होता है। तो क्या है यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्वेश्चन है, क्लियर्ड है क्वेश्चन, ये है, यहाँ पे गिवन है, कोई भी सॉल्यूशन करते हैं तो गिवन दैट से आप लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है बच्चों। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे गिवन दैट है, गिवन दैट थ्री एक्स माइनस वन के power seven equal to a seven x seven, a six x six, ठीक है, ए फाइव एक्स फाइव।
A one x A zero, ये गिवन है, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू किसका पूछा है, इतने की वैल्यू पूछा है, व्हाट इतना दिया हुआ है, वैल्यू पूछा है A seven, A six, A five, A one, A zero की वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ पे क्या लाना है, केवल ए सेवन, लेकिन यहाँ पे क्या है, एक्स के पावर सेवन। तो ये जब एक्स के पावर सेवन गायब होगा तभी ए सेवन बचेगा। तो वो कौन सा वैल्यू है एक्स का जो किसी के भी पावर लगाने पे वैल्यू गायब हो जाए, ठीक है। तो दो ऑप्शन है, यानी ऐसे क्या करना होगा, तो खेलना होगा putting the value of x, यानी एक्स की वैल्यू हम लोगों को पुट करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि अगर हमको कोई वैल्यू गायब करना है तो putting the value of x, तो putting the value of x करेंगे हम लोग। यहाँ पे क्या रखेंगे, वन पुट कर देंगे। क्या पुट कर देंगे, वन। जीरो पुट करने पे क्या होगा, जीरो में मल्टीप्लाई होगा तो वो ऑल जीरो हो जाएगा। तो अगर यही क्वेश्चन में इसकी वैल्यू जीरो पूछा होता तो हम लोग जीरो पुट करते, लेकिन यहाँ पे गायब नहीं हो रहा है वैल्यू, ये दिख रहा है। तो दिखेगा कब, जब हम x की वैल्यू क्या पुट करेंगे, वन। x की वैल्यू जीरो नहीं पुट करेंगे। Okay Sahil, not putting x की वैल्यू जीरो, क्या पुट करना है, x की वैल्यू वन। क्यों, अगर हम x की वैल्यू यहाँ वन पुट करेंगे तो वन के पावर सेवन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। वन के पावर सिक्स क्या हो जाएगा, वन। फिर वन के पावर फाइव पुट करेंगे तो वन, यानी वन के पावर कोई भी वैल्यू हम यहाँ पे लगाएंगे एवरी कोई भी, तो हमेशा क्या देगा, वन, चाहे इवन नंबर हो चाहे ऑड नंबर हो, ठीक है। तो यानी क्वेश्चन में क्या करना है, तो इसकी वैल्यू पूछा है तो सॉल्यूशन में कैसे करें बच्चों, तो x की वैल्यू वन ही पुट करना है। तो यहाँ वन पुट करेंगे तो क्या आएगा, जैसे three into one minus one के पावर सेवन, तो जैसे ही वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ ए सेवन वन के पावर सेवन, यहाँ ए सिक्स वन के power six, A five one के power five, A one into one plus A zero. Okay, तो यहाँ सॉल्व किए थ्री माइनस वन।
के पावर सेवन, और यहाँ पे क्या हुआ a seven, a six, a five, a one और ए जीरो। इतना ही की वैल्यू पूछा गया था कि ये वैल्यू निकालिए, इतना की वैल्यू पूछा गया था। तो इसका सॉल्यूशन किधर निकल रहा है, इधर। कितने बच्चों को इधर सोच रहे थे, नहीं, इससे घबराना नहीं है। मैथ्स क्या करता है, जैसे x इक्वल टू फाइव, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं फाइव इक्वल टू एक्स, दोनों सेम ही हैं, तो घबराना बिल्कुल नहीं है, खेलना है कि कैसे हम लोग करते हैं। ओके, तो कैसे फिर यहाँ पे सॉल्व करेंगे, तो ये हो जाएगा ए सेवन, अब इसको सीधा लिखेंगे a seven, a six, a five, ठीक है, ए फोर, ए थ्री और ए टू और ए वन, ए ज़ीरो, जो भी होगा सारे वैल्यू जो भी दिया होगा, equal to three minus one, two के पावर सेवन, और टू के पावर सेवन क्या होगा, तो multiply two into two into two into two into two into two, कितने टाइम, सेवन टाइम्स। अब इसको सॉल्व करेंगे, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, थर्टी टू जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर टू जा one twenty eight. This is your right answer one twenty eight. Okay, तो क्लियर्ड होना चाहिए कि कैसे इस तरह के क्वेश्चन, तो this is a general equation of a polynomial. Okay, तो इसी ढंग से करते हैं। ऐसा ही क्वेश्चन एकदम एनटीएससी में आया था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, डराने वाला, इसी तरह केवल डरवाएगा, आपको डरना नहीं है। ये सब फिर क्वेश्चन आपको कब पढ़ाएंगे, जब हम आपको जीरोज समझाएंगे, ठीक है, एकदम टर्म वाइज कि कैसे हम लोग पॉलिनोमियल को सीखें, ठीक है। तो जैसे क्वेश्चन में कर, कैसे कर दिया, very good Dutt Singh, right answer, आपको अच्छे से समझना है। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दिया है P x is polynomial satisfying the value, यानी पी एक्स सेटिस्फाइड कर रहा है x plus three by two equal to P x को, इसी को बोलते हैं जीरोज, एक्स की वैल्यू जीरोज। और फिर कर रहा है P five equal to two hundred ten, P five equal to two hundred ten, तो what is the value of P eight, P eight की वैल्यू क्या होगा, पी एट की वैल्यू पूछा है, ठीक है। ये important question, very very important for NTSE exam, national talent search examination, every question are important, ठीक है। आप लोग कहेंगे कि यहीं से पॉलिनोमियल का शुरुआत किए ही नहीं, मोनोमियल पॉलिनोमियल नहीं बताए, ये सब क्या बताने लगे सर, नहीं, रियल पॉलिनोमियल पहले सीख लेना है, फिर जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे, आपको मजा आएगा। यानी मैंने क्या बोलता है, एक होता है पढ़ना और एक होता है सिस्टमैटिक अच्छे ढंग से पढ़ेंगे, जल्दीबाजी में कोर्स नहीं। किसी के स्कूल में 6.1 चल रहा होगा, किसी के 3.1, मैंने ये ख़त्म कर लिया, जब स्कूल के एग्जामिनेशन दोगे वहाँ एक भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे। तो अच्छे से पढ़िएगा। मेरा एवरी क्लास करने के बाद आप दुनिया का कोई भी एग्जाम दोगे, एवरी क्वेश्चन जो है उसमें रहेगा। तो डाउट क्लियर करना है, अच्छे से सिस्टमेटिक ढंग से बेटा पढ़ना है, जल्दीबाजी का काम शैतान का। ओके, मैं जा-, जाहिर सी बात इतना ही बात बोलता हूँ। तो कैसे करना है सिस्टमेटिक ढंग से, देखो कैसे। For example p x plus three by two equal to p x, किसकी वैल्यू दिया गया है यहाँ 5 का, तो हम लोग क्या पुट करेंगे, एक्स की वैल्यू 5 पुट करेंगे। कौन बताया, ये बताया, ठीक है। इसका मतलब polynomial is denoted by p x, तो एक्स की वैल्यू यहाँ क्या है गिवन 5, तो हम लोग यहाँ एक्स की वैल्यू क्या पुट करने जा रहे हैं 5, तो यहाँ पुट करें तो 5 plus three by two equal to यहाँ हो जाएगा पी और एक्स की वैल्यू 5 हो गया। अब इसको ऐड करेंगे तो पी और एलसीएम लेंगे 2 और 1 का, तो 2, 5 2 ज़ा 10, 13 बाई टू इक्वल टू, और P5 की वैल्यू यहाँ दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है पुट कर दें, P5 की वैल्यू दिया हुआ है 2010, यानी 2010, ठीक है। ऐसे करना है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन हमेशा डिस्टर्ब करेंगे, जल्दी नहीं लगेगा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन डेंजरस क्वेश्चन होते हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, तो अच्छे से समझ लो जीरोज के क्वेश्चन टर्म वाइज, ठीक है। अब कैसे करेंगे देखो, पी थर्टीन बाई टू की वैल्यू 2010 हो गई। अब किसकी वैल्यू पूछा है, 8 की वैल्यू, लेकिन वैल्यू किसका दिया था, 5 का। वैल्यू किसका दिया था, 5 का। तो अगेन अब किसकी वैल्यू हम यहाँ निकाल दिए, तो पी थर्टीन बाई टू की वैल्यू 2010 निकाली है, लेकिन पूछा किसका था, पी एट का। तो फिर अगेन अब क्या करेंगे, ध्यान में रखेंगे, पी थर्टीन बाई टू की वैल्यू 2010 आ गया। इतना समझ में आ गया, क्लियर, नोट, ठीक है, नोटेड, रिप्लाई मी से यस या नो, इतना क्लियर है सभी बच्चों का? Shreya Mishra, Dutt Singh, Mamta Yadav, clear, all of guys are reply me say yes या नो, ठीक है, जल्दी से करें, इतना समझ में आ गया सबको, रिप्लाई मी, क्लियर, अच्छा सिंह, ओके। अब आगे क्या करना है बच्चों, इसके बाद देखो फिर से अगेन इसी में पुट करना है, फिर से किसकी वैल्यू निकाल दिए आप, ठीक है, किसकी वैल्यू निकाले हैं, p। अब निकला है x की वैल्यू यहाँ। अब x की वैल्यू क्या मिल गया, थर्टीन बाई टू। तो अब हम लोग पुट करने जा रहे हैं थर्टीन बाई टू, जिसकी वैल्यू मिला है। पहले फाइव क्या दिया था तो फाइव, अब थर्टीन बाई टू पुट करेंगे, तुरंत रिजल्ट आएगा। तो क्या पुट करें, देखो थर्टीन बाई टू, अब प्लस यहाँ थ्री बाई टू, और यहाँ क्या निकल गया पी एक्स की वैल्यू अब हम लोग पुट किए थर्टीन बाई टू। ठीक है, अब देखो पी थर्टीन बाई टू आप लोग निकाल चुके हो पहले ही, कितना निकाल चुके हो यहाँ पे पुट करो। ठीक है, देखो क्या निकला है two zero one zero, P thirteen by two. ठीक है, P zero P thirteen by two की वैल्यू टू जीरो वन जीरो। अब इधर ऐड करो टू टू का एलसीएम टू और थर्टीन और थर्टीन प्लस थ्री, अब कितना हो जाएगा sixteen by two equal to two zero one zero. Cut हुआ, पी एट की वैल्यू टू जीरो वन जीरो, यानी पी एट की वैल्यू भी आ रही है टू जीरो वन जीरो। कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन वन। देखा, यानी उल्लू बनाया था वही क्वेश्चन, लेकिन कैसे सॉल्व करे, डराया, दो दो बार पुट करवाया। ठीक है, इसको कहते हैं रियल पॉलिनोमियल। इस तरह के क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो डरना नहीं है, बिल्कुल अच्छे ढंग से सीखना है कि कैसे रिप्रेजेंटेशन होगा या कैसे हम लोग करें। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन ओलंपियाड में आते हैं, एनटीएससी में आते हैं, ठीक है, आईएमओ में आते हैं, रामानुजम में आते हैं। तो एवरी तरीके से हम लोग को चौकन्ना रहना है। अब आ जाए असली नाइन्थ क्लास के एक्सरसाइज के लिए, जो आप एनसीईआरटी से शुरुआत कर सके या कैसे कर सके। ठीक है, तो इसके लिए हम लोगों को समझना होगा कुछ इंट्रोडक्शन। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम लोगों को समझना है कुछ जनरल टर्म्स, डिफिनीशन, तभी आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा polynomials के बारे में। तो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल समझना है कांस्टेंट, क्या होता है कांस्टेंट। ठीक है, यानी कुछ बेसिक टर्म्स जब तक हम लोग नहीं सीखेंगे इंग्लिश वर्जन को mathematics वर्जन में, तो फिर नहीं समझ में आएगा पॉलिनोमियल चैप्टर। ठीक है बच्चों, तो अच्छे ढंग से सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ना है। तो चलिए कैसे, reply me all of guys, very good, Shreya Mishra, Sahil Yadav, Akshay Singh, all of guys are. ठीक है, देखिए कैसे करना है। सबसे पहले कांस्टेंट के बारे में, कांस्टेंट क्या होता है, तो बहुत सारे लोगों को बस ये पता होता है all numeric values are called constant. क्यों? अब कितने लोगों को यहाँ भी कंफ्यूजन होता है, क्या उसमें वेरिएबल है? एवरी कांस्टेंट में वेरिएबल है लेकिन छिपा हुआ, कैसे? अच्छे ढंग से सीखते हैं। तो देखो क्या बोल रहा है, a symbol of a having a fixed numeric value is a called a constant. So 4 has a defined value so it is constant. लेकिन कैसे सीखना है देखो, जैसे इसका एक्सप्लेनेशन किया गया है, जैसे 2 है, 3 है, 1 है, तो यहाँ पे वेरिएबल है 2x के पावर 0 के रूप में, दिखाई नहीं दे रहा है, 3x के पावर 0 के रूप में, 1x के पावर 0 के रूप में, ठीक है। इसीलिए कांस्टेंट की डिग्री जब पूछी जाती है तो एवरी कांस्टेंट की डिग्री 0 होती है। ऐसा क्यों? तो हमेशा डिग्री वेरिएबल को देख के किया जाता है, और वेरिएबल यहाँ है लेकिन दिखाई नहीं दे रहा है, छुपा हुआ है x के पावर 0 के रूप में, यानी एवरी कांस्टेंट पॉलिनोमियल की डिग्री 0 हो सकती है, ठीक है। तो अच्छे से समझना है, नहीं समझेंगे तो डिफाइन क्लियर नहीं होगा, तो अच्छे से एवरी टर्म को समझना है। रिप्लाई मी से यस या नो। अभी आपको कांस्टेंट के बारे में पता हो गया कि किसे कहते हैं कांस्टेंट, नोट कर लेना है अच्छे से बच्चों। यही सब क्वेश्चन आपके अभी यूनिट टेस्ट में आने वाला है, ठीक है। तो अच्छे ढंग से सीखना है। अब पहला चैप्टर खत्म हो गया है तो उसका टेस्ट हम संडे को लेंगे, आपको बताएंगे उसको व्हाट्सएप ग्रुप पे, तो कैसे करना है इसको अच्छे से सीखना है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट समझना है वेरिएबल, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने बताया वेरिएबल्स क्या होते हैं, ठीक है। व्हाट इज अ वेरिएबल्स? तो variables is a symbol which takes on a various numeric value is called variable. यानी जो अल्फाबेटिकल ए से लेके जेड होते हैं उनमें 3 ही मेन वेरिएबल्स को माना गया है। वो कौन-कौन होते हैं? एक्स वाई जेड। बच्चों भूलना नहीं है, वेरिएबल्स बहुत बड़ा नाम है, बहुत अच्छे से सीखना है, ठीक है। तो वेरिएबल्स क्या होता है? एक्स वाई जेड, यानी अल्फाबेटिकल के मेन 3 लेटर्स जो लास्ट 3 डिजिट होते हैं। आप ऐसे भी बोल सकते हैं एग्जाम में, जैसे आ गया व्हाट इज अ वेरिएबल्स, तो last 3 letter of alphabet X Y Z mainly 3 called is a variables. तो ये आप वेरिएबल्स को बोल सकते हैं, ठीक है, या बोल सकते हैं X Y Z are called variables, ठीक है, ये भी बोल सकते हैं। रटना नहीं है, बुक का रटना नहीं है, अपना डिफिनेशन क्रिएट करना है, अपना इंग्लिश लैंग्वेज करना है, ठीक है। डिफिनेशन कभी रट्टे नहीं मारे जाते हैं, लिखे जाते हैं, सीखे जाते हैं। आप रट्टा क्यों मार रहे हैं? क्योंकि आपको इंग्लिश लिखने की प्रैक्टिस नहीं है, आप हवा बनाए हुए हैं। डरना नहीं है, मेरे क्लास में इंग्लिश अपने आप आ जाएगा। कैसे लिखना है इन इंग्लिश वर्जन, क्यों? क्योंकि हम लोग पढ़ रहे हैं maths, not in English subject. Maths को इंग्लिश से कन्वर्ट करना है बोथ लैंग्वेज में। बिल्कुल डरिए मत, खेलिए, मजा आएगा। चलिए कैसे करना है अब, अब असली चीज सीखना है कॉफिशिएंट्स। कॉफिशिएंट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो coefficients in the product of a constant and variable. देखिए पहले कांस्टेंट समझे थे और फिर क्या समझे थे, वेरिएबल। तो जो each is called coefficient each of other, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होता है कॉफिशिएंट में खासकर।
मैंने क्या बोला, एक होता है पढ़ना और एक होता है सिस्टमैटिक अच्छे ढंग से पढ़ना। भाई क्लियर होगा, एक एक चीज क्लियर होगा, आप डर ही नहीं सकते। कॉफिशिएंट क्या होते हैं? कॉफिशिएंट कुछ नहीं होते हैं, इन दोनों को ही कॉफिशिएंट कह सकते हैं एक दूसरे का। किसका? जैसे मैंने कह दिया कि कोई कांस्टेंट है और कोई जो है वेरिएबल है एक्स, तो इनके बीच में कौन सा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है? मल्टीप्लाई है। क्या है? मल्टीप्लाई। अब कह सकते हैं टू का कॉफिशिएंट कौन है? एक्स, और एक्स का कॉफिशिएंट क्या है? टू। कितने लोगों को प्रॉब्लम होता है कि सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यू को कॉफिशिएंट कहते हैं? नहीं जी, वेरिएबल को भी कॉफिशिएंट कहते हैं। ईच पार्ट का एक दूसरे से रिलेशन है, अच्छे ढंग से समझिएगा, ठीक है बच्चों। तो अच्छे ढंग से नहीं समझेंगे तो क्लियर नहीं होंगे, एक एक टर्म समझाएंगे, ठीक है। बढ़ना नहीं है कि दो चे-, दो लेक्चर में पॉलिनोमियल खत्म हो गया, एक भी क्वेश्चन नहीं आएंगे, जीरो लेवल से नहीं सीखेंगे तो। स्टार्ट जीरो लेवल, पहुंचना क्या है? ऑन द टॉप, ओके। तो कैसे सीखना है बच्चों अच्छे ढंग से, यानी हम लोग कह सकते हैं the coefficient of x is called two, यहाँ पे the coefficient of two x, लेकिन बीच में इसके कोई अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन लग जाए, जैसे कोई प्लस लग जाए, तो वो अगले टर्म का कॉफिशिएंट चालू हो जाएगा, ठीक है, इसका नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई कहा जाएगा X Y Z T R P में आर का कॉफिशिएंट बताइए, किसका बताइए? आर का। देखिए सिंपल ट्रिक्स क्या है, अब जिसका कॉफिशिएंट पूछे उसको बंद कर देंगे, आर बंद कर दिया तो कितने लेटर दिखाई दे रहे हैं? X Y Z T and P. तो आर के कॉफिशिएंट ये सभी होंगे X Y T P, R को छोड़ के। सिंपल सा है। क्यों? क्योंकि इसके बीच में कौन सा एक्सप्रेशन चल रहा है? मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई एक कर देता है, ठीक है, दो, दो टर्म को एक कर देता है। लेकिन अगर हम यहाँ पे केवल x प्लस वाई कहते तो यहाँ पे इसके आगे कुछ नहीं होता है, तो कौन सा वो वैल्यू होता है? वन। तो यहाँ बोलेंगे कि x का कॉफिशिएंट, तो x का कॉफिशिएंट वन, y का कॉफिशिएंट वन, यहाँ बीच में एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन प्लस अलग अलग कर देता है। प्लस मतलब अलग अलग, जैसे दो भाई को अलग कर देना, बीच में डिवाइडर लग गया, प्लस। मल्टीप्लाई है तो एक कर देगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे x इंटू वाई तो क्या हो जाएगा? एक्स वाई, ठीक है। इसी को समझना है, चक्कर कहाँ पे, वेरिएबल का कॉफिशिएंट का दिक्कत कहाँ पे होता है बहुत सारे बच्चों को, मल्टीप्लाई में, प्लस में नहीं, सबका अलग अलग होता है। तो कॉफिशिएंट अच्छे से सीख लो बच्चों, बहुत सारे को कॉफिशिएंट में बहुत गड़बड़ होता है, वो भी खा, खासकर फ्रैक्शनल वैल्यू में कि किसका हम वैल्यू कहें, ठीक है, तो हम बताएंगे आपको कॉफिशिएंट में दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो reply me all of guys, are coefficient are clear? Coefficient किसको कहते हैं? ईच पार्ट को, in the product of constant and variable each called of coefficient. जैसे सिक्स एक्स में six is the coefficient of x और x is the coefficient of six, दोनों को बोल सकते हैं ईच पार्ट में। ओके, रिप्लाई में all of guys very fast. Okay, Daksh, Anjali, Sahil, Shreya, Akshay ना, जल्दी से करना है सबको रिप्लाई। वेरी गुड। अब बता ही दिए आपको नेक्स्ट पार्ट जो है algebraic expression. Algebraic expression is the combination of constant and variable plus minus multiply and divide is called algebraic expression. इसको बोलते हैं एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस। यानी कोई भी आपसे पूछेगा प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, तो इसको एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस बोलेंगे। ओके, अब हम लोग बोलेंगे इक्वेशन। ठीक है, देखो दो आगे चल के इक्वेशन में यही प्रॉब्लम होता है। जैसे आप एक पढ़ रहे हो कि पॉलिनोमियल, एक पढ़ रहे हो इसमें quadratic polynomial, एक पढ़ोगे उसी चैप्टर को क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो क्लियर होना चाहिए पॉलिनोमियल अलग होता है, इक्वेशन अलग होता है, इसीलिए मैंने इक्वेशन लाया। तो equation as the two expression combined equally of the equal symbol, जहां पे जैसे हम लोग कह दिए केवल x, तो it is called polynomial. x equal to zero, जहां भी हम इक्वल टू का इस्तेमाल कर दिए इट इज कॉल्ड इक्वेशन। यही फर्क होता है पॉलिनोमियल एंड इक्वेशन में। वहां हमेशा जब भी इक्वेशन होगा तो वहां इक्वल टू जीरो लगा रहेगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे इसे पढ़े हो लीनियर पॉलिनोमियल, अब फिर पढ़ोगे linear equation, what is the difference between of them. ठीक है, दोनों में क्या डिफरेंस है? तो जैसे कोई पूछेगा लीनियर पॉलिनोमियल, तो लीनियर में डिग्री वन होता है, तो ये हो गया लीनियर पॉलिनोमियल x, क्योंकि यहाँ पे डिग्री क्या है वन। और फिर आपसे कोई पूछेगा कि x इक्वल टू ज़ीरो क्या है, तो ये है लीनियर इक्वेशन, इसको बोलते हैं लीनियर पॉलिनोमियल। क्या बोलेंगे? लीनियर पॉलिनोमियल। ठीक है, और ये बोलेंगे लीनियर इक्वेशन। यही फर्क है दोनों में, यानी पॉलिनोमियल में कभी भी इक्वल टू जीरो नहीं लगा रहेगा और इक्वेशन में हमेशा इक्वल टू जीरो लगा रहेगा। तो बोथ्स में डिफरेंस यही है, आगे चल के बताऊंगा कि कैसे होता है। ठीक है बच्चों, अब आगे समझना है हम लोगों को।
आइडेंटिफाई ऑफ पॉलिनोमियल, यानी पॉलिनोमियल को कैसे आइडेंटिफाई किया जाए, क्या उसके मेनली थ्री ट्रिक्स हैं। ठीक है, अच्छे से समझना है। ट्रिक्स फॉर आइडेंटिफाई पॉलिनोमियल। तो सबसे पहले हम लोग नो का जान लें। जब नो का जान लेंगे तो यस अपने आप हो जाएगा कि कौन-कौन से पॉलिनोमियल नहीं हो सकते हैं, नॉट पॉलिनोमियल। ठीक है, पहले इसको समझ लेते हैं कि कौन-कौन से नॉट पॉलिनोमियल होंगे, इसको सीख लेते हैं। ठीक है बच्चों, नॉट पॉलिनोमियल का पहले सीख लें। तो नॉट पॉलिनोमियल में सबसे पहले किसी भी एल्जेब्रिक वेरिएबल का, पहले वेरिएबल का देखना है। वेरिएबल कौन है, एक्स वाई जेड में पावर जो है निगेटिव नहीं होना चाहिए। पावर क्या होना चाहिए, निगेटिव नहीं होना चाहिए, तो वो कहलाएगा नो पॉलिनोमियल। क्या कहलाएगा, नो पॉलिनोमियल। ठीक है, दूसरा, कोई भी वेरिएबल रूट में नहीं होने चाहिए, कोई भी वेरिएबल रूट में नहीं होने चाहिए, सिर्फ और सिर्फ डिपेंड अपॉन वेरिएबल। नोट कर लेना है ट्रिक्स क्या है, डिपेंड अपॉन वेरिएबल्स। ठीक है, वेरिएबल्स पे डिपेंड रहना है आपको। ठीक है, जैसे आप कोई कहेगा रूट फाइव, तो ये वेरिएबल नहीं है, कांस्टेंट है, इट इज पॉलिनोमियल, ये पॉलिनोमियल है। ठीक है, लेकिन यहीं पे रहेगा रूट फाइव एक्स, ये पॉलिनोमियल है, यस यस यस। ठीक है, लेकिन यहीं पे रूट एक्स होगा तो लिखेंगे नॉट पॉलिनोमियल। क्या लिखेंगे, नॉट पॉलिनोमियल। यही बच्चे बहुत सारे दिक्कत करते हैं, अच्छे से समझ लीजिए। कोई कांस्टेंट टर्म रूट में है तो वो पॉलिनोमियल है, कांस्टेंट। यहाँ वेरिएबल पे सारे चीजें हैं, यानी वेरिएबल के डिग्री, वेरिएबल के पावर निगेटिव नहीं होने चाहिए, वेरिएबल रूट में नहीं होने चाहिए, कोई भी वेरिएबल का फ्रैक्शन पावर नहीं होना चाहिए, कोई भी वेरिएबल का फ्रैक्शन पावर नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये चेंज हो जाएंगे फिर सर्ड्स में। जैसे हम x के पावर वन बाई टू को लिख सकते हैं रूट एक्स, x के पावर वन बाई थ्री को जैसे नंबर सिस्टम में पढ़ाए थे cubic root x, square root x, these are not polynomials. यही सिंपल ट्रिक्स है पॉलिनोमियल को नहीं जानने का, समझ में आ रहा है? और जो ही ऐसा कर लेंगे फिर सिंपल ट्रिक्स हो जाएंगे कि कैसे सीखना है। ओके, तो ये आइडेंटिफाई द, तो इस पे क्वेश्चन कैसे होते हैं बच्चों उसको ध्यान देंगे। जैसे which of the following expression are polynomial और नॉट, ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है कि कौन-कौन से पॉलिनोमियल हैं और कौन-कौन से पॉलिनोमियल नहीं है। ट्रिक्स आपके पास हैं, मैंने बता दिया, आप जल्दी से कर लीजिए फाइंड आउट, जल्दी से जवाब दीजिए। Every student are reply me. तो कैसे, जैसे 11 प्लस एक्स प्लस वन, यस ये पॉलिनोमियल है।
अब क्या है, यहाँ पे एक वेरिएबल कोई भी पावर में सही से चल रहे हैं, टू वन ऐसे, इससे कोई घबराना है अभी, ये भी पावर में यस पॉलिनोमियल, केवल वेरिएबल को देखना है, ये भी क्या है पॉलिनोमियल यस। अब यहाँ x के पावर टू है तो x के पावर टू आप पढ़े ही हैं, कोई भी वैल्यू पावर से ऊपर जाएगा तो ये निगेटिव में हो जाएगा, तो ये क्या होगा, नो, ये पॉलिनोमियल नहीं है, यही समझना है। यानी कोई भी पॉलिनोमियल निगेटिव पावर में नहीं होने चाहिए, तो ये क्या होगा, नो पॉलिनोमियल। ओके क्लियर है बच्चों? So reply me, very good Ashutosh, ठीक है, अच्छे से समझना है कि कैसे होगा। इसके बाद ये देखो यहाँ वेरिएबल रूट वाई हो गया, तो ये क्या होगा, नो, ठीक है। यहाँ पे क्या है, वैल्यू हो सकते हैं, कांस्टेंट टर्म कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ वेरिएबल क्या है, जेड, जेड सही है, not negative power not root, तो ये क्या होगा, यस। तो यानी अभी आइडेंटिफाई पॉलिनोमियल, कौन पॉलिनोमियल होता है और कौन पॉलिनोमियल नहीं होगा, इसी का आइडेंटिफाई हम लोग कैसे करें, वो थ्री ट्रिक्स पे जानना है, ठीक है। ओके, अब फिर आज के लिए बच्चों इतना ही। आप ये होमवर्क टोटल करेंगे। क्या है क्वेश्चन में जो आज बताए हैं, which of the following expression are polynomial, yes या नो, बताना है कौन कौन से पॉलिनोमियल हैं और कौन कौन से पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक है बच्चों। आज के इतना ही, थैंक्स। आप जरूर करेंगे क्वेश्चन। जैसे यहाँ पे हमेशा ध्यान देना है हम लोगों को वेरिएबल को चेक करना है, जैसे वेरिएबल को सिर्फ वैल्यू को नहीं, वैल्यू रूट में हो सकते हैं बट वेरिएबल नहीं हो सकते हैं, तो ये यस पॉलिनोमियल है, ठीक है। इसी तरह से इस क्वेश्चन को करके व्हाट्सएप ग्रुप पे भेजना है, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं कल, ठीक है।